Hey guys, what's up? This is Shubhari from eGadgets4U. दोस्वे, इस वीडियो में हम लोग बात कलेंगे Google Duplex के उपर. जैसे पहले एक वीडियो में जिसका कार्ड में यहाँ पर दे रहा हूँ कि Google I.O. 2018 में क्या-क्या हुआ था, क्या-क्या निया फीचर्स हम लोग expect कर रहे हैं, उसके उपर एक मेरा dedicated वीडियो है. अब जाके यह वीडियो होगा dedicatedly Google Duplex के उपर. Google Duplex, जो कि Google Assistant का ही extension है, वो हम लोग देख लेंगे, वो है क्या चीज़ और काम कैसे करता है. So without further ado, let's get started. सबसे पहले दोस्तों, Google Assistant का बहुत सरे enhancement होने जाया है, जैसा अब सभी को पताएं. इसमें से एक सबसे बड़ा कदम है दोस्तों, Google Duplex. यह Google Duplex के यूज़ करके आपका life और आसान होने वाला है. बहुत सरे टास्क यह Google Duplex बहुत आसानी से आपके लिए कर देगा. हाँ दोस्तों, robotics experience जैसे हो सकता है. सबसे पहले technicalities के बारे में हम लोग बात कर लेते हैं. Google Duplex एक recurrent neural network है, जो की train किया गया है highly specialized task के लिए. यह Google का automatic speech recognition को लेता है, technologies embedded किया हुआ है, इसमें जिसके तहे यह interface कर सकता है user के साथ. मतलब user जो की आप हो, जब आप use करोगे Google Duplex को, वो आपके भार्षा को या फिर आपके request को वो समझ पाएगा. अब जाके वेवनेट, जो की Google का एक दूसरा artificial intelligence based program wing है, उसके कारण duplex का जो sound आएगा, वो sound a lot closer to human being voice होने वाला है दोस्तों. इसका मतलब यह है, आपको ऐसा feel नहीं होगा कि आप robot के साथ बात कर रहे हो, या फिर आपके phone में जो है वो आदमी नहीं है. इतना सारे experience तो आपको मिलेगा, इतना सारे enhancement के लिए अभी भी काम चल रहा है. हाँ अभी भी यह assistant का अपडेट आया नहीं है, बहुत ही जल्द आ जाएगा, लेगिन उससे पहले बात कर लेता है कि यह क्या-क्या task आपके लिए perform कर सकते हैं. बहुत सरा mundane tasks, जैसे माल लीजे, restaurant में आपको कोई booking करना है, salon पे कोई booking करना है, या फिर कहीं पे meeting schedule करना है, किसी के साथ, यह सारे काम यह कर सकता है. तो आप next question यह आता है, यह सारे काम यह कैसे करेगा? हाद उस, पहले four example हम लोग देख लेते हैं कि restaurant में seat book करने के लिए, इसी example को लेकर हम लोग चलते हैं. तो सबसे पहले जब आप Google Assistant को बोलोगी कि book a table for tree in that restaurant at that day on that time, तो इसके लिए क्या करेगा? उसके बाद यह search करेगा कि वो particular restaurant जो है जिसके लिए आप booking करना चाहते हो, उसका कोई available website है के नहीं? और उसमें booking feature है के नहीं online? अगर यह रहे जाएगा वहाँ पे, तो यह online booking कर देगा आपके लिए. हाँ दोस्तों, आपको कुछ करने का यहाँ पे जहुरत नहीं है. लेकिन दोस्तों, यहाँ पे important चीज यह है कि यह आपको बताना परेगा कौन से time range में और कितने person के लिए और कौन से date में आपको यह booking चाहिए ताकि वो reminder सेट कर पाए और उस सरके से booking कर पाए. अब question यह आता है कि online booking को वहाँ पे अगर कोई सुवीदा नहाओ तो क्या होग तब जाके Google Duplex call करेगा that particular restaurant को. हाँ दोसो यह number यह आपके saved phone memory list से भी आप ले सकता है या फिल directly from the website phone number ले सकता है उसके बाद वो direct call करेगा वो number पे. अब यहाँ पे यह बताना ज़रूरी है दोस्तों कि यह जो call जाएगा यह आपके phone numbers से नहीं जाएगा. इसके लिए कुछ encrypted phone numbers use करेगा Google Duplex जहां से यह call जाएगा. अब यह call जब जाएगा तब जाके क्योंकि इसमें speech detection embed क्या हुआ है तो on the other end of the receive of the call जो user वो call को answer कर रहा है अब उसका जो feedback है वो यह समझेगा. इसके लिए कुछ human touch जैसे हम हाँ यह सारे sounds भी embed क्या हुआ है Google Duplex में. हाँ दोस्तों यह सुने में बहुत हैरानी हो रहा है लेकिन अस्रियत में यह होने वाला है. अब दोस्तों furthermore यह approach करेगा वो user को booking slot देने के लिए. जो time slot आप assign किये हो उसी slot के लिए booking करेगा. अगर यह time नहीं मिलता है तो यह booking नहीं करेगा वो particular slot में. या फिर किसी और available slot में यह booking नहीं क परेगा. हो सकता है यह humanly sound करें. हो सकते है human voice को recognize करें. लेकिन फिर भी आखिर में यह software है जो कि artificial intelligence पर बनाया गया रहे है. अब जाके दोस्तों कहीं पे भी Google duplex को यह लगे कि वो reciprocate नहीं कर पा रहा है और the other end of the call की. तब जाके वो आपको notification भीजेगा या फिर आपको ऐसे बोलेगा कि आपको take over करना चाहिए यह call को. तो यह notification के ताहिए फिर कुछ भी embed क्या हुआ technologies जिसको पर अभी भी काम चल रहा है. उसके उपर जाके यह आपको notify करेगा कि यह call furthermore आपको करना चाहिए क्योंकि वो शायद enable नहीं हो रहा है. वो पूरा काम खतम करने के लिए. अब दोस्तों यह booking हो जाने के बाद automatically Google Duplex आपके calendar में reminder set कर देगा on that particular day on that particular time आपको notifications भी आएगा कि आपको यहाँ पर जाना है. अब दोस्तों यहाँ पर दो सवाल आता है जो कि बहुत important question है. पहला तो कितना सारा data मनें आपका data यह artificial intelligence collect करेगा मतलब Google collect करेगा ताकि आपको यह enhanced field दे बाए यह question अभी भी answered आप नहीं हुआ है क्योंकि इसको बहुत सरे data सबको collect करना पड़ेगा कैसे आप browse करते हो कहा कहा पर जाते हो क्या क्या करते हो कैसे messages sync करते हो तब ही जाकर यह feed आप आप आएगा कि यह जो Google Duplex है Google Assistant में बिट क्या हुआ यह exactly आपकी तरह और second question जो आता है जो person receive कर रहा है यह call को from Google Duplex क्या उसको कभी भी पता नहीं चलेगा कि वो एक machine के साथ बात कर रहा है यह भी कुछ tricky चीज़ है इसके उपर भी अब R&D चल रहा है हो सकता है कि जब Google Duplex का call चाहे open and end में भी कुछ ऐसा notification साइट रो call या फिर ना आए जो भी हो ऐ यह जरूर कहना है Google से कि वो trick करने का मतलब इसका नहीं है यह आपके life को असान बनाना चाहता है तो इसके लिए जितना हो सके उतना ही वो लोग करेगा और उतना ही enhanced feel देगा तो यह ही है दोस्तों Google Duplex बहुत ही जल असिस्टेन का यह update आने वाला है शायद 2-3 महीने के अंद सब्सक्राइब करना मत भूला मेरे चैनल को और उसके बगल में जो notification का बेला है उसको भी on करके रखना ताकि आपको notifications आए जब भी मैं नया video upload करूँ मेरे चैनल पर तो हुप सो यह video helpful रहा आप सभी के लिए जितना हो सक इसको like कीजिए और share कीजिए सभी के साथ क्योंकि knowledge और information सभी के साथ बढ़ना चाहिए So that will be it guys, bye for now